नजाने क्यों होता है ये जिन्दगी के साथ अचानक ही मन किसी के जाने के बार करें फिर उसकी याद छोटी-छोटी सी बार नजाने क्यों बीटे बरस हिंदी सिलिमा की एक लोगप्री अधाकारानी फिल्मी जगत को अलवे रखा जी हां साव 2019 का वो दुखत दिन दा 15 अगस्त वाइटिंग इंटर्टेंविंट की जाने आजाने शेंक्रा में याद करेंगी इस अधाकारा को सत्तर की दशक की ये खुबसूरत अधाकारा थी विद्यासिना विद्यासिना जिनकी फिल्मों के सुची बलही रंभी नहों परन्तु अपने सहच सरण वसाथ की पूर अभिने से वे दर्शों का दिल जीतने में पूरी तरह से काम्याब रही प्रिंटेट साड़ी, माते पर छोटी सी बिंदी, धीरी धारी इकैरी चोटे और हूटों पे हर्की से मीठी मुसका यही तो थी इस अधाकारा की मुख्य पैचान मुपूर में जैन मीवग बली बड़ी विद्या सिना ने किसी एक्टिंग स्कूल से प्रशिक्षय नहीं लिया था फिल्मों में आने से पहले वे मॉडलिंग को ही अपना करियर बना चुकी थे परन्तु विद्या सिना फिल्मों की बेहत शौकिन थी अपनी नैचरल ब्यूटी और एक्टिंग से नाना प्रकार की उत्पादों में काम करके उन्होंने सभी का ध्यान अपनी ओर आकरशित किया था इतना ही नहीं साल 1968 में मिस मॉंबे भी चुनी गए थी हर्केपुल की कॉमेटी, रोमैंटिक, घरेलुव, संजीदा इन अलग-अलग भूमिकाओं से विद्या सिना ने हिंदी सिरेवा में अपनी एक खास जगे बनाई थी अधिखांश फिल्वों में एक भारते नारी के किर्दार में विद्या सिना पूरी तरह से सब्भल रही फिर चाहे वो बड़ी रिकी महिला दीपा का किर्दार हो या फिर घर को संभालने वाली पत्नी और मा शार्बा का भूमी का जाहे जो भी हूँ दर्शकों ने उनकी फिल्मों के साथ-साथ उनकी अभिने को भी खुबसरा और पसंद किया इसकी वज़े थी उनका नेचरल ब्यूटी और सरुल अभिने सब्तर के तशक में हिंदी सिनेमा की टॉप हिरोइनों में से एक थी वित्यासिना, सार 1974 से फिल्मों में कदम रखने वाली वित्यासिना ने फिल्म इंडूस्टी को एक के पाधे काम्याफ फिल्में ती, एक और मन्नु बंडारी की लगो कहानी ये सचे पर आधारिद फिल् जीवन, जीवन मुक्त, मुक्ति, कर्ग, किताब, अथिती, जीना यहां, पती-पत्नी और वो, तुम्हारे लिए मगरू, मीरा, स्वयंबर, सबूत और जोश जैसी काम्याँ फिल्में थी हिंदी सिनेमा को। इतना ही नहीं, अकीरा कुरो सावा की जैपनिस फिल्म, हाई एंड लो का हिंदी रिमें, इनकार और बांगला फिल्म, छुटी इर्फांदे का हिंदी रिमें, सफीर जूट भी उनकी काम्याँ फिल्मों में शुमार है। 1974 में आई जर्डी गंदा विद्या सिना की पहली हिट फिल्म में थे, हाला कि उनकी पहली डेब्यू फिल्म थी राजागा का, जो साल 1974 में आई थे, इस फिल्म में इनके नायक थे, किरन कुमार, इसी फिल्म में अभिनेता प्रेम नाथ ने एक गीर भी गया था, डगर जग देखो, विद्या सिना की फिल्मों की सपलता का एक अन्न महत्रपूट बख्ष था उनकी फिल्मों का संगीत, गीतों की सपलता में जोगदान रहा, सलिल जौदरी, आडी बर्बन, रवेंदर जैन, जैदीर, राजेश रोशन, भपी लहरी, पश्यामल मित्रा जैसे डोग पुरिय संगीत का रुका, फिल्म रजनी गंदा का शीरशक गीत हूँ, या फिल्म छोटी सी बात का जाने मन जाने मन, या फिल्म तुभारे लिए कि तुभे देखती हूँ, पती-पत्नी और वो का ठंडी-ठंडी पानी से नहाना चाहिए, मुक्ती का सोहानी चांदनी रा आमुसिपी गुजार, रास दिलग प्राण डाल मेता और बीयर चोपड़ा जैसे सुप्रसित निर्मातर निर्देशकों की फिल्मों में, अमूल पारिकर जैसे उस समय की उभरते वे नायक के लवा, संजी कुमार, शेशी कपूर, विनोध खन्ना, उत्तम कुमार, शत्रग वाले विद्या ने राजन सिप्पी की 1981 में फिल्म जोश में नकारात्मा भूमिका भे निभाई थी, बहुत कम संगे प्रेमी ये जानते हैं कि विद्या सिना ने सत्य जीत रोय की, 1962 की फिल्म कंचन जंगा में एक छोटी सी भूमिका की थी, असी के दशक में लव स्टोरी, किरायदा, प्यारा दुश्मन, कैदी और जीवा जैसे फिल्मों से विद्या सिना चरित्र भूमिकाएं करने लगी थी, साल 2011 में आई बॉडिगाड उनकी अंतिन फिल्म थी, जिसमें वे करीना कपूर की मा बनी थी, फिल्में ये मा बॉडिगाड सल्मान खान को बात बात इस आसर भूमिका में भी वे खुब सरहे गें, सिलिमा की बड़ी पड़ी के इलावा, टेलीविजन की छोटे पड़ी पड़ी पर उन्होंने काव्यांजली, जारा, हार जीत, कुबूर है, इश्क का रंग सफेद, चंदर नंदनी और कुल्फी कुमाल बाजी वाला जैसे दारावाईकों में काम किया, विविन दारावाईकों में उनके दोरा निभाए के चरित रभूमी काउं में भी उन्ही धर्शकों का भरबूर ब्यार मिला, साथ 1927 पंदरा नौंबर को मुंबई में जन्मी विद्या सिना आज भले ही हमारे बीच नहीं है, परन्तों सिनेमा आपने में जब भी विद्या सिना अमेनी फिल्मों को देखेंगे या उन पर फिल्माएगे कीतों को सुनेंगे, वे यही कहेंगे, तुम भी देखती हूं तुर लगता है ऐसे, कि जैसे हिल्बों से तुम्हें जानती, वाइटिंग इंटर्टेंडमेंट की जाने अंजानी कि ये शंकला आपको कैसी लगी हमें जरूर बताईए, लाइक करके और अपने कमेट्स के मात्यम से, नन्यवाद